वेलकम बेक टूमाई चैनल तो आज मैं टाटा पंच की एक छोटी सी जो इसमें कमी है वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी मैं बेस्मेंट में खड़ाओं और यह मेरे पास टाटा पंच की की है तो सब्सक्राइब करते हैं चैनल को कमेंट करके बताएं वीडियो कैसे लगती ह और आपके पास टाटा पंच है तो आपको भी यह सेम प्रोब्लम आ रही है या फिर आपको यह कमी लगती है टाटा पंच की तो कमेंट करके बताएं जैसे कि इसको लोग करते हैं जैसे मैं अभी यह लोग है मैं इसको अनलोग करता हूं तो दो बार लाइट जलती है अगर मैं इसको लोक को दोबारा दबाता हूं ताकि चेक करने के लिए कि लोक है नहीं है तो यह चार बार ब्लिंक होता है देखिए फिर से दिखा देता हूं अन्लोक किया मैंने एक बार लाइट जली लोक किया मैंने दो बार लाइट जली फिर से मैं चेक करता हूं तो चार बार ब फीचर होता कुछ कि कई बार ध्यान नहीं रहता है कि आपने बटन दबाया नहीं दबाया मैं इसको यहां पर खड़ी करकर ऊपर चला जाता हूं तो एक दम से ध्यान आता है कि अगर मैंने किक आपके पास तो वह आपको पता चल जाता कि भई लोग अनलोक हो गया है तो मेरे को कमेंट करके बताएं क्या हम वो इसके अंदर लगवा सकते हैं या नहीं लगवा सकते हैं ताकि मैं लोक अनलोक करूँ तो साउंड आए बीप आए जो भी है ताकि मेरे को पता चले कि यह लोक अनलोक हो गई है तो यहां पर आपको फिर से दिखात जैसे कि और इसकी रेंज बहुत दूर तक है चाबी की जो की है बहुत बढ़िया रेंज है मैं काफी दूर से इसको ओन कर लेता हूं यह देखिए अन्लोग किया मैंने एक लाइट ओन हुई है और अंदर की कैविन लाइट भी ओन हो जाती है रात की टाइम और यह अच्छा लेकिन दिन में भी ओन हो जाती है और इसको आफ करने का कोई बटन भी नहीं रहता तो अब इसको मैं लोग करता हूं दो बार ब्लिंक हुआ है मैं फिर से चेक करता हूं एक दो तीन चार बार ब्लिंक हुआ है तो यह इतनी इतनी ही वीडियो थी गाइस इसमें लेकिन मेरे ब्लिंक के बज़ाए और साउंड भी आए ताकि मेरे को थोड़ा सा आइडिया रहे कि काफी बार क्या रहता है आप जल्दी जल्दी में रहते हैं आपने लोग का बटन दबा दिया लेकिन वो माइंड में नहीं रहता तो दोबारा से मैं इसको चेक करके जाता हूँ तो यह बड़ी प्रॉब्लम है मेरे साथ तो आज की वीडियो में इतना ही था गाईज सब्सक्राइब करते हैं चैनल को कमेंट करके बताएं वीडियो कैसे लगी और बाई गाईज